जमू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और दिमोंक्रेटिग प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी की अधियाष गुलाम नभी आजाद ने उपरा जिपाल बनाने जाने के सवाल पर पर प्रतिकरिया दी है। गुलाम नभी ने कहा कि उन्हें जमू कश्मीर का उपरा जिपाल बनने में कोई दिल्चस्पी नहीं है। उन्होंने कहा कि वो यहां रोजकार करने नहीं बलकि लोगों की सेवा करने आये हैं। पुर्व कॉंग्रेस नेता ने डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी के स्थापना दिवस परायोजित रैली में अफवाओं को नकारते हुई ये बाते कहीं। साथी उन्होंने लोगों से अफवा पर विश्वास ना करने की अपील की। आजाद ने कहा कि कुछ लोग ये अफवा फैला रहे हैं कि पुनरवास की तलाश में हैं। है कि मुद्रा स्वीती केवल भारत के लिए नहीं। यूरोप में मुद्रा स्वीती सबसे अधिक है। लेकिन उनके पास इससे निपटने के अन्य साधन भी हैं। हमें गरीब राज्जे से हैं। सरकार पदों के विज्यापन निकाल रही है लेकिन साक्षतकार नहीं हो रहे हैं। शिक्षित यूवाओं के पास कोई नौकरी नहीं है। अभीभावकों ने बच्चों की सिक्षा पर अपनी बचत खर्च कर दी है। परियटन में समाज के सभी वर्गों को अजीवी का प्रदान करनी की शमता है। 2007 में स्थापिट टूरलिप गार्डिन ने हजारों लोगों को अजीवी का प्रदान की है। मेरी योजना जमु कश्मीर के प्रतीक जीले में 10 से 12 परियटन स्थल विक्सित करनी की थी। और 35 ए को निरस्त करना एक बड़ी गलती थी। कई सालों में कुछ राजनीतिक गलतियां हुई जिनोंने राज्य को आगे बढ़ने के बजाए पीछे ढखेल दिया। अनुछेद 35 ए बाद में अनुछेद 35 बी स्वतंत्रिता के बाद प्रख्यापित नहीं किया गया। और पीछे ढखेल दिया। इस बात को लेकर अनिश्चुता थी कि जमीन हमारे पास रहीगी या नहीं। अनस्या बन गई है। नश्य का कारोबार करके कई लोग करोरपती बन जाते हैं। उन्हें मौत की सजादेनी चाहिए। वीडियोडेस्क अमारुजाला.com अमारुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमारुजाला। चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में। और हाँ बैल आइकन दमाना ना बोलें। ताकि हर खबर हो आपके गरूजाला। निश्पक्ष निर्भी निरंदर।